हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति Eklavya model residential school official website पर दो नए विज्ञापन जारी किए गए हैं, जहां सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। इसमें कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है। कंसल्टेंट और सीनियर कंसल्टेंट की वैकेंसी है, मास्टर डिग्री मांगी गई है। इसमें सैलरी जो है एक में सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ है और दूसरे नोटिफिकेशन में सैलरी फिक्स्ड रहेगी एट्टी थाउजेंड पर मंथ। साथ में जो है और भी कई सुविधाएं जैसे ACCOMODATION है और RESIDENTIAL फ़ोन है, मेडिकल फैसिलिटी है। बाकी जो है डिटेल में एडवर्टीज़मेंट में जानेंगे कैसे जो है आवेदन करना है। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं, सभी राज्यों के कैंडिडेट यहाँ एलिजिबल रहेंगे अप्लाई करने के लिए अगर क्वालिफिकेशन आपकी रहती है तो। चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर EMRS राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति an autonomous organisation under ministry of tribal affair government of India के अंतर्गत आता है। इसमें नोटिफिकेशन में अदर में आपको क्लिक करना है, इसी में आपको वैकेंसी मिलेगी। ठीक है, चलिए देख लेते हैं कौन-कौन आवेदन कर पाएंगे। तो 9 सितंबर 2024 को senior consultant data manager on contract basis पर यह वैकेंसी निकाली गई है। दूसरा नोटिफिकेशन ये कंसल्टेंट की वैकेंसी है और वो सीनियर की थी। ये 4 सितंबर 2024 को ये विज्ञापन आया है। सबसे पहले इसे ही देख लेते हैं। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर वैकेंसी रहेगी ये। क्वालिफिकेशन जो है आप लोगों को बता देती हूँ। तो विज्ञापन पहले जारी हो चुका था, अभी जो है डेट बढ़ा दी गई है। ठीक है, पहले जो है ये 22 अगस्त 2024 को जारी किया गया था। क्वालिफिकेशन देखें, कंसल्टेंट एकेडमिक के लिए एक पोस्ट है, इसमें 60,000 पर मंथ सैलरी रहेगी। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपकी एजुकेशन में है, सोशल साइंस में है, ह्यूमैनिटीज़ में, पब्लिक पॉलिसी में या सोशियोलॉजी में है। साथ में इसमें जो है पीएचडी एजुकेशन में होनी चाहिए, knowledge of pedagogy, teaching, research method, school assessment, academic curriculum design and curriculum development, इसकी जो है आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो पेडागॉजी टीचिंग की नॉलेज जो भी कैंडिडेट पोस्ट ग्रेजुएट हैं, बीएड किया हुआ है तो उनको रहती ही है, और पीएचडी एजुकेशन वालों को तो ये नॉलेज बिल्कुल रहती है।
आयु सीमा क्या रहेगी? तो 45 ईयर से अधिक नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर अनुभव जो है आपका होना चाहिए, रिसोर्स पर्सन के तौर पर आपने किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में काम किया हो। तो बहुत सारी वैकेंसी मेरे द्वारा जो है आप लोगों को बताई गई है, जहाँ रिसोर्स पर्सन की वैकेंसी थी और भले ही कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रही हो, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में जो है अगर आपने काम किया है तो आप जो है सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ यहाँ पर सैलरी ले सकते हैं अगर आपका अपॉइंटमेंट हो जाता है। कोई फीस नहीं देनी है आपको इसमें। इसी में जो है जो वैकेंसी एचआर की कंसल्टेंट की दो वैकेंसी है, इसमें मास्टर डिग्री आपका होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन में, ठीक है, और पाँच साल का अनुभव जो है गवर्नमेंट सेक्टर में। एमबीए वाले भी अप्लाई कर सकते हैं इसमें। इसमें जो है सैलरी के साथ में अदर अलाउंसेस जो है आपको बिल्कुल मिलेंगे, DA, accommodation, residential, phone, conveyance, transport, foreign travel, personal staff, medical, ये सभी सुविधाएँ तो मिलेंगी। सर्विस कंडीशन ये सब जो है आप पढ़ लेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म आपको सबमिट करना है। अभी डेट बढ़ा दी गई है और ये एड्रेस रहेगा। एड्रेस आप नोट कर लें, joint commissioner N E S T S, gate number three A, Jeevan Tara building, parliament street, new Delhi one one triple zero one. क्या काम करना रहेगा तो ये पूरा आप पढ़ लेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म आपको जो है यहाँ मिल जाएगा सिक्स नंबर पेज पर। इसे आप लोगों को डाउनलोड करना है, फिल कर लेना है और उसके बाद अपने और जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उनकी फ़ोटोकॉपी उसको अटैच्ड करनी है। और अभी हमने डेट देखी थी इसकी 19 सितंबर 2024 तक जो है आप इसको भेज सकते हैं रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट या फिर बाय हैंड ऑफिस में जाकर, ठीक है। जिन्होंने पहले अप्लाई कर दिया है दोबारा अप्लाई करने की उनको ज़रूरत नहीं है। अब देख लेते हैं दूसरा नोटिस, ये भी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही है। इसमें सीनियर कंसल्टेंट डाटा मैनेजर की एक पोस्ट है, मास्टर डिग्री आपकी है, केवल मास्टर डिग्री, और साथ में पाँच साल का आपका डेटाबेस मैनेजमेंट में काम करने का अनुभव, ठीक है। और अगर किसी कैंडिडेट ने पीएचडी किया हुआ है कंप्यूटर साइंस में, मैथमेटिक्स में, इकोनॉमिक्स में, स्टैटिस्टिक्स में, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। एटी थाउजेंड फिक्स्ड सैलरी रहेगी, फोर्टी फाइव ईयर उम्र सीमा है। इसी एड्रेस पर आप लोगों को इस वैकेंसी के लिए भी जो है आप भेजना है। तो नीचे इसमें भी जो है एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिलेगा, इसको आप डाउनलोड करके पूरा फिल कर लेंगे अच्छे तरीके से। सबसे पहले पूरा नोटिफिकेशन आपको पढ़ना होगा, हर चीज़ आप इसमें पढ़ लेंगे। इसमें भी आप लोगों को सैलरी के साथ में अदर अलाउंसेस जो हैं वो सभी मिलेंगे। ठीक है, रहने की सुविधा है, फ़ोन है, मेडिकल फैसिलिटी है, सारी चीज़ें आपको दी जाएंगी। एनवलप के ऊपर ज़रूर लिखना है application for engagement as consultant. ठीक है, ये एड्रेस है, दोनों के लिए एड्रेस सेम है। इसमें लास्ट डेट जो है 3 अक्टूबर 2024 है, ये ध्यान में रखना है। प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है, ये मैंने आप लोगों को बता दिया। इस चैनल पर आप लोगों को बिल्कुल सही और सटीक जानकारी दी जाती है। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके हम सारी चीज़ें चेक करते हैं, चाहे कोई भी जो है वैकेंसी हो तो बिल्कुल आप लोगों को सूचना समय पर दी जाती है। जहां पर graduate pass candidate, post graduate pass candidate आवेदन कर सकते हैं। वीडियो बिल्कुल बनाए जाते हैं जैसे ही नया एडवर्टीजमेंट जारी होता है। यहाँ पर भी जो है एकलव्य मॉडल residential स्कूल से Permanent Vacancy बिल्कुल आएगी और आप तैयारी में लगे रहें। जल्द ही आप लोगों को सूचना यहाँ से मिलने वाली है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.